Hello students, welcome to the class. हमने थर्ड चैप्टर स्टार्ट कर दिया है Electric Potential. इसका फर्स्ट वीडियो हमने पढ़ लिया है कि Electric Potential क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है और वायर में इलेक्ट्रिक जो चार्ज होता है या फिर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो किस वजह से फ्लो होते हैं, वो एक इलेक्ट्रिक प्रेशर से फ्लो होते हैं, उसके कारण फ्लो होते हैं। अगर हम उसको वाटर टैंक से अगर समझें तो वाटर टैंक से हमने देख लिया था कि वहाँ पर हाइट के कारण प्रेशर अप्लाई होता है, then एक एंड से दूसरे एंड पर वाटर ट्यूब में वाटर का फ्लो होता है। सेम एक किसी भी सर्किट में वायर में चार्जेस का या इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो होता है वो किस वजह से होता है, इलेक्ट्रिक प्रेशर के कारण होता है। ये सारी बातें हमने कर ली थी फर्स्ट वीडियो में। अब सेकंड वीडियो में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, दो टॉपिक्स कवर करेंगे। फर्स्ट हमारा है Electric Potential from Electric Field, from Electric Field, और दूसरा हम कवर करने वाले हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फील्ड होता है वो कंजर्वेटिव होता है, उसको हम डिराइव करके देखेंगे कि सच में इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फील्ड है वो कंजर्वेटिव होता है या नहीं, और किस तरह से हम उसको डिराइव करेंगे ये चीज़ देखेंगे। तो फर्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, Electric Potential from Electric Field. यहाँ हम बात करते हैं, हमने ये Electric Field लाइंस ड्रॉ की है जो कि एक नॉन यूनिफॉर्म Electric Field को रिप्रेजेंट करती है। यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं हम, नॉन यूनिफॉर्म Electric Field की बात कर रहे हैं। सेकंड चीज यहाँ पर हम ड्रॉ करते हैं एक कर्व्ड पाथ, ये ए टू बी, ये क्या है हमारे पास, एक कर्व्ड पाथ है। तो इस कर्व्ड पाथ में हमें करना क्या है कि एक हम यहाँ ले रहे हैं क्यू नॉट टेस्ट चार्ज। ये क्यू नॉट क्या है, टेस्ट चार्ज है, इसको हम एज ए रेफरेंस यहाँ पे यूज कर रहे हैं। टेस्ट चार्ज क्यू नॉट को इस नॉन यूनिफॉर्म Electric Field में ए पॉइंट से बी पॉइंट तक हमें लेकर आना है। तो देखो स्टूडेंट्स, हमारे पास टॉपिक है अपना Electric Potential, और Electric Potential हम पढ़ चुके हैं कि किसी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर लेकर आते हैं तो वहां पर हम क्या देखते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस देखते हैं। तो अगर हम यहाँ पर क्यू नॉट चार्ज को A to B point move करा के लेके आए तो जितना वर्क हमारे पास यहाँ पर आता है वही क्या होगा, पोटेंशियल डिफरेंस होगा। तो यहाँ पर ए टू बी आ रहे हैं तो V B minus V A किसको रिप्रेजेंट करेगा, डब्ल्यू ए बी को रिप्रेजेंट करेगा। अगर टेस्ट चार्ज हमने क्या लिया है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज लिया है। तो देखते हैं कैसे हम इसको डिराइव करेंगे।
तो सबसे पहले ये क्या है, हमारे पास नॉन यूनिफॉर्म Electric Field है। A to B Q naught charge को लेकर आना है। तो हमने सबसे पहले क्या मान लिया, एक डीएल एलिमेंट ले लिया है हमने। ये डीएल क्या है, ये एक डिस्टेंस का एक एलिमेंट हम लोगों हमने बना लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका यूज़ क्या है, सबसे पहले हम पूरा कंप्लीट ए बी पाथ के वर्क डन की बात करें तो वो कैसे निकलेगा। एक छोटे से डिस्टेंस एलिमेंट में क्यू नॉट चार्ज को ए से बी की तरफ लेकर आते हैं। तो ए से बी कंप्लीट पाथ है, उसमें वर्क डन निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि छोटे से जो एलिमेंट हमने लिया है डीएल एलिमेंट, उसमें क्यू नॉट चार्ज को जब हम मूव कराएँगे तो वहाँ पर कितना वर्क आएगा। तो डीएल डिस्टेंस के लिए जो वर्क होगा वो क्या होगा, डीडब्ल्यू होगा। अब इस वर्क को निकालने के लिए क्या करेंगे, work equals to force into displacement होता है, तो हम क्या लिख लेंगे, D W equals to F dot D L. तो ये हम फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। अब यहाँ पर इस फोर्स की बात करें तो ये जो फोर्स है वो क्या होगा, माइनस क्यू नॉट ई होगा। क्यों? क्योंकि हम एक फॉर्मूला पढ़ते हैं Electric Field का, वो क्या होता है, Electric Field E vector equals to F vector upon Q. यहाँ हम क्यू जो क्यू चार्ज ले रहे हैं वो क्यू नॉट टेस्ट चार्ज ले रहे हैं, इसलिए हम इसको लिख देंगे क्यू नॉट। अब फोर्स यहाँ से निकालें तो क्यू नॉट ई, ये फॉर्मूला आता है। अब दूसरी चीज यहाँ पर माइनस साइन की है। अब ये जो इलेक्ट्रिक फोर्स है वो Electric Field के अगेंस्ट वर्क करता है, तो अगेंस्ट वर्क हुआ इसका मतलब क्या है, ये साइन, ये नेगेटिव साइन उसी ऑपोजिशन को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस ये फॉर्मूला हम जब डी डब्ल्यू के फॉर्मूले में अप्लाई करते हैं तो हम देखते हैं D W equals to F की जगह हम पुट करेंगे Q naught E dot D L. अब ये जो डी एल डिस्टेंस है इसमें वर्क डन हमने ले लिया है। अब अगर इसका इंटीग्रेशन हम कर दें, इंटीग्रेशन कर दें तो कंप्लीट पाथ के लिए क्या आ जाएगा, वर्क डन आ जाएगा, क्योंकि ये जो इंटीग्रेशन है वो क्या करता है, सम अप करता है। तो यहाँ पर जो डी एल डिस्टेंस है, मान लो कंप्लीट जो पाथ है वो D L D L D L distance से मिलकर बना हुआ है। एक डी एल डिस्टेंस के लिए हमने वर्क निकाल लिया, तो अगर उस वर्क को हम इंटीग्रेशन के थ्रू सम अप कर दें तो कंप्लीट पाथ के लिए क्या आ जाएगा, वर्क डन निकल जाएगा। तो नेक्स्ट करते हैं। अब क्योंकि ए से बी पर आ रहे हैं तो ए क्या हो गई, लोअर लिमिट, और बी क्या हो गई, अपर लिमिट हो गई। इनकी जो पोजीशन है वो हम यहाँ पर लिख रहे हैं ए टू बी।
अब ये जो वर्क डन निकला वो ए बी पाथ के लिए आया है, तो यहाँ डब्ल्यू ए बी लिख लेंगे minus Q naught A to B E dot D L. ये हमारे पास इक्वेशन आ गई है, फर्स्ट इक्वेशन। ये क्या बताती है कि ए बी पाथ के लिए कंप्लीट जो वर्क डन होगा उसको रिप्रेजेंट कर रही है। अब अगर हम क्या कर दें, इसको डिवाइड कर दें क्यू नॉट से, इसको अगर डिवाइड कर दें क्यू नॉट से, तो इधर भी हम इसको डिवाइड कर देंगे क्यू नॉट से। इसको डिवाइड कर दिया हमने क्यू नॉट से, क्यू नॉट से क्यू नॉट कैंसिल आउट, और ये जो क्वांटिटी हमारे पास आई है ये किसको रिप्रेजेंट करेगी, क्योंकि हम यहाँ पर दो पॉइंट्स पे पोटेंशियल की बात कर रहे हैं, तो इनके बीच में जो वर्क होगा वो किसके लिए होगा, एक यूनिट चार्ज के लिए होगा। एक यूनिट चार्ज को जब हम ए बी पाथ में मूव करा के लेके आते हैं ए टू बी, तो उसके लिए जो वर्क डन हुआ वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, दोनों पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस को रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, क्योंकि हम बी की तरफ आ रहे हैं तो वी बी हम पहले लिखेंगे, माइनस करेंगे वी ए, तो एक ये इक्वेशन हमारे पास आती है। ये किसको रिप्रेजेंट करती है, पोटेंशियल डिफरेंस को रिप्रेजेंट करती है। और यही हमारा टॉपिक था। टॉपिक क्या था, potential difference from electric field. हमने एक नॉन यूनिफॉर्म Electric Field लिया, उसमें एक ए बी कर्व्ड पाथ हमने बनाया, उसमें डीएल डिस्टेंस एलिमेंट लिया और क्यू नॉट चार्ज को सबसे पहले उसमें मूव कराया। तो उसमें मूव कराने पर हमारे पास डी डब्ल्यू वर्क आता है। डी डब्ल्यू वर्क को जब हम इंटीग्रेट करते हैं तो इंटीग्रेट करने के बाद कंप्लीट पाथ के लिए वर्क डन निकल के आता है, जो कि ये था। अब वर्क डन को क्योंकि हम पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला पढ़ चुके हैं कि अगर ए टू बी जाते हैं तो V B minus V A equals to W A B upon Q naught होता है। तो हमारे पास डब्ल्यू ए बी तो निकल गया था। अब इसको हम अगर डिवाइड कर दें क्यू नॉट से तो ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, दोनों पॉइंट्स के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसको रिप्रेजेंट करेगा। तो ये आ गया हमारे पास V B minus V A और W A B upon Q naught, ये फॉर्मूला हम पढ़ चुके हैं। अब इसके लिए जो इक्वेशन आती है वो ये आती है, माइनस क्यू नॉट से क्यू नॉट कैंसिल आउट हो गया, minus integration of A to B E dot D L. तो इतना हम पढ़ चुके हैं। अब हम कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं। मान लो वी ए जो ए पॉइंट है उसको हमने मान लिया इन्फिनिटी पॉइंट। अगर इन्फिनिटी पॉइंट हम इसको मान लेते हैं तो वी ए क्या हो जाएगा, क्योंकि प्रीवियस लेक्चर में हम पढ़ चुके हैं कि इन्फिनिटी के बारे में हमें कुछ पता नहीं है, तो यहाँ पर जो पोटेंशियल होगा वो कितना होगा, जीरो वोल्ट होगा। तो यहाँ हम लिख लेंगे जीरो, तो V B minus zero equals to ये इक्वेशन आ जाएगी। तो देखते हैं किस तरह से इसको लिखा जाता है।
यहाँ से हम क्या देखते हैं, V B minus V A equal equals to W A B upon Q naught equals to minus A to B E dot D L. तो ये इक्वेशन आ गई है हमारी सेकेंड इक्वेशन। अगर हम मान लें कि जो वी ए है वो कितना है, ज़ीरो है, और ये कब ज़ीरो होता है, जब ए पॉइंट हमने मान लिया है as a infinity reference point, तो इसमें हो गया zero minus A to B. अब जब हम ए टू बी लिखते हैं तो यहाँ ए की जगह हम लिख देंगे इन्फिनिटी, क्योंकि ए जो पोजीशन है वो अब हम मान रहे हैं इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी टू बी ये माइनस साइन है, ई डॉट डी एल, ये हो गई हमारी थर्ड इक्वेशन। अब यहाँ हम बी पॉइंट ना लेकर A B C D point कुछ भी ले सकते हैं, अगर बी पॉइंट ना लेकर किसी भी पॉइंट की हम पोजीशन पी से डिनोट करें तो V P equals to minus infinity to P, क्योंकि हम बी को हटा दे रहे हैं यहाँ से, बी की जगह हम ले रहे हैं पी, तो इन्फिनिटी टू पी ये माइनस आ जाएगा and E vector dot D L vector. तो ये तीन इक्वेशंस यहाँ पर हम अलग-अलग तरीके से देख सकते हैं। नॉन यूनिफॉर्म Electric Field में किसी ए बी पाथ के लिए क्यू नॉट टेस्ट चार्ज को हम लेकर आए हैं ए टू बी, तो ए टू बी जब हम उसको लेकर जाएंगे तो एक पोटेंशियल डिफरेंस हमने निकाल लिया था। ए टू बी का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो ये है। अगर हम बात करें कि जो ए पॉइंट है वो इन्फिनिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है तो वहां पर वोल्टेज हो जाएगा ज़ीरो, तो हमने ज़ीरो लिख दिया, इक्वेशन हमारी ये बन गई। अब हम बी पॉइंट को ना लिखकर वहां पे किसी भी पॉइंट की पोजीशन पी से डिनोट करते हैं, तो ए बी सी डी ये सब कुछ हमें लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली हम लिखेंगे वी पी जो कि किसी पॉइंट की पोजीशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इन्फिनिटी टू पी ये हो जाएगा हमारा फॉर्मूला। और यहाँ पर देखो ये जो माइनस आ रहा है वो क्या था कि जो इलेक्ट्रिक फोर्स था वो Electric Field के अगेंस्ट काम कर रहा था, इसलिए यहाँ पर माइनस साइन आया है। तो ये फर्स्ट टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है। सेकंड टॉपिक पर चलते हैं हम, जो कि क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फील्ड होता है वो कंजर्वेटिव नेचर का होता है। तो वो क्यों कंजर्वेटिव होता है वो हम डेरिवेशन को सॉल्व करके देख लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, सेकंड टॉपिक है Electrostatic Field is conservative. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फील्ड है वो कंजर्वेटिव होगा, ये कैसे हम देखेंगे?
अगर हम बात करें पिछले फॉर्मूला की, तो फॉर्मूला हमारे पास क्या था कि जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो इक्वल आया था minus integration of E vector dot D L vector. अगर ये जो क्वांटिटी है वो ज़ीरो हो जाए तो हम क्या कह सकते हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फील्ड है वो कैसा होगा, कंजर्वेटिव होगा। और वो कब ज़ीरो होगी, मान लो हम एक पाथ लेते हैं, ये ए टू बी हमें जाना है। जब हम ए टू बी किसी चार्ज को लेकर जाते हैं तब तो हो गया ये फर्स्ट पाथ। अगर बी टू ए वापस हम उसको चार्ज को लेकर आते हैं तो ये हो गया सेकंड पाथ। ये जो दोनों पाथ है जस्ट एक दूसरे के ऑपोजिट वर्क कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है, क्यू नॉट चार्ज को सबसे पहले ए टू बी ले जाया गया तो यहाँ पर पोटेंशियल होगा वी ए, यहाँ पर पोटेंशियल होगा वी बी। तो जिस तरफ हम जा रहे हैं उस पोटेंशियल में से हम माइनस करेंगे फर्स्ट वाला पोटेंशियल। इसलिए अगर हम सबसे पहले पाथ फर्स्ट की बात करें तो यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा ए टू बी जाने में, तो वो क्या होगा, V B minus V A होगा, और डब्ल्यू अपॉन क्यू नॉट इसका फॉर्मूला है। यहाँ पर देखो स्टूडेंट्स, ए टू बी जा रहे हैं, पोटेंशियल डिफरेंस को लिखेंगे V B minus V A, लेकिन ये जो वर्क है उसको हम लिखते हैं ए बी। ए बी का मतलब क्या है, कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, ए टू बी जा रहे हैं, और पोटेंशियल डिफरेंस लिखेंगे V B minus V A. Divide में आ गया हमारे पास क्यू नॉट, तो ये जो है वो रिप्रेजेंट करता है V B minus V A को। और हमारे पास फॉर्मूला जो आया था वो क्या था, ई डॉट डी एल था। अब क्योंकि ये क्लोज्ड लूप की तरह काम कर रहा है तो इसके लिए हम लिख सकते हैं इस तरह से। ये जो हम यहाँ पर सर्किल बना रहे हैं ये किसके लिए है, एक क्लोज्ड लूप के लिए है। तो ये जो कंप्लीट लूप है वो कब बनेगा, जब हम इसको और इसको दोनों को क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। दोनों का जो वर्क हुआ उसको हम प्लस कर देंगे, तब ये लूप लिखा जाएगा। तो यहाँ मेंशन करने की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसको डायरेक्टली हमने ये फॉर्मूला लिख दिया है। अब क्या करना है, क्योंकि हम ए टू बी जा रहे हैं, ए क्या हो गया, लोअर पोजीशन पॉइंट हो गया, बी क्या हो गया, अपर पोजीशन पॉइंट हो गया, तो इसको हम लिख लेंगे ये। अब अगर हम इसी तरह से सेकंड पाथ की बात करें तो पाथ सेकंड में क्या कर रहे हैं, क्यू नॉट चार्ज को बी से ए की तरफ लेकर आ रहे हैं। तो बी से ए की तरफ लाने में जो वर्क डन होगा वही क्या होगा, पोटेंशियल डिफरेंस को रिप्रेजेंट करेगा। अब हम बी से ए आ रहे हैं, बी पर पोटेंशियल है वी बी और ए पर पोटेंशियल है वी ए, लास्ट में हम आ रहे हैं ए पर, तो इसमें से माइनस करेंगे आप इस पॉइंट का पोटेंशियल। तो अब हम लिखेंगे V A minus V B. जैसे हमने लिखा V B minus V A, same उसके अपोजिट हम लिखेंगे V A minus V B equal Equals to W B A. अब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, बी ए लिखेंगे, क्योंकि हम किस तरफ से आ रहे हैं, बी से ए पर क्यू नॉट चार्ज को लेकर आ रहे हैं। डिवाइड में हम लिख देंगे क्यू नॉट, जो कि क्या है हमारा टेस्ट चार्ज है। यहाँ पर हम बात करें तो बी से ए की तरफ आ रहे हैं, तो लोअर पोजीशन लिमिट हो गई बी, अपर पोजीशन लिमिट हो गई ए, तो हम बी टू ए रिप्रेजेंट करेंगे इंटीग्रेशन को, और ई डॉट डी एल ये हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन कंसीडर की है, ये सेकंड इक्वेशन हमने कंसीडर की है। देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे दोनों पाथ जो है वो एक लूप बना देते हैं। तो अब जो Electric Field हम निकालेंगे, ये जो फॉर्मूला निकलेगा वो क्या होगा, दोनों को प्लस करके हम निकालेंगे। मान ले, मान लिया हमने कि पाथ फर्स्ट के लिए जो पोटेंशियल डिफरेंस था उसको हमने ऐड कर दिया है पाथ सेकंड के पोटेंशियल डिफरेंस के साथ। तो हमारे पास जो इक्वेशन होगी वो क्या होगी कि यहाँ पर V B minus V A plus हमने कर दिया V A minus V B. तो देखो स्टूडेंट्स, ये वी बी है और ये माइनस वी बी है, कैंसिल आउट। ये वी ए है और ये माइनस वी ए है, कैंसिल आउट। तो यहाँ पर जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो कितना होगा, जीरो। तो यहाँ हम इन दोनों इक्वेशन को भी प्लस कर लेते हैं, हम लिख लेते हैं minus A to B E dot D L, and यहाँ हम प्लस कर रहे हैं, then हम ले लेंगे माइनस में ये वाली इक्वेशन, ये माइनस में है, यहाँ हम क्या कर रहे हैं, प्लस कर रहे हैं, तो माइनस बी टू ए लिख देंगे इस बार और ए डॉट डी एल लिख देंगे। तो ये हमारे पास इक्वेशन आती है। अब इनका इंटीग्रेशन करके देखने की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि देखो दोनों ही क्या है, ऑपोजिट है। ये ए टू बी इंटीग्रेट होगा, ये बी टू ए इंटीग्रेट होगा। और अगर हम बात करें इधर वाले ये पोटेंशियल डिफरेंस की, तो देखो स्टूडेंट्स ये कैंसिल आउट हो जाते हैं, ये आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं और यहाँ पर वैल्यू कितनी आती है, जीरो वैल्यू। इसका मतलब क्या है कि अगर एक आ, हमें ए टू बी जाना है और बी टू ए आना है, तो एक हमने क्या कर लिया, यहाँ पर लूप क्रिएट कर लिया है। तो path first and path second के लिए जो वर्क डन हमारे पास आया एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को A to B and B to A लेकर आने में, तो वो कितना आया, वो पोटेंशियल डिफरेंस को रिप्रेजेंट करेगा। और जब हम इसको सम करेंगे तो सम के बाद हम क्या देखते हैं कि कंप्लीट जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा कंप्लीट लूप के लिए, तो वो कितना आएगा, जीरो आएगा। यानी ए टू बी जाता है कोई क्यू नॉट चार्ज और वापस क्या आ जाता है, वहीं से ही घूमकर वापस सेकंड पॉइंट से यानी बी पॉइंट से फर्स्ट पॉइंट पर ए पॉइंट पर आ जाता है, तो कंप्लीट लूप के लिए जो वर्क हुआ वो कितना हो गया, जीरो हो गया। तो इसी वर्क डन को रिप्रेजेंट करता है पोटेंशियल डिफरेंस। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना आया है, जीरो। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फील्ड होगा, ये Electrostatic Field ये कैसा होगा, कंजर्वेटिव होगा। तो कंजर्वेटिव है तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो जीरो है, या फिर हम कह सकते हैं कि पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे जीरो होने के कारण कंप्लीट लूप में इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फील्ड है उसकी नेचर कैसी होगी, कंजर्वेटिव होगी। तो आज हमने ये दो टॉपिक्स कवर कर लिए हैं और नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, और तब तक के लिए बाय बाय।